प्रतम वर्ष के चात्रों के लिए वर्क्षाप काल्गुलेशन और साइंस भिस है का अध्याय बारा का आज हम लोग नाइथ वीडियो लेक्ट्चर पड़ रहे हैं अर्था आज यह नवा वीडियो क्लास है इससे पहले हम लोगों ने विभिन जामिती आकरिती उपे चर्चा की थी जिसके बारे में हमने सब कुछ सीखा था जैसे कि वर्क आयत समांतर चत्रवुच उसके बाद त्रवुच के हर प्रकार पे चर्चा की गई थी आज हम लोग जो है जिस जामिती आकरिती के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं उसको हम लोग बृत करते हैं इसको इंगलिस में सर्किल बोला जाता है तो सबसे पहले हम सर्कल की परिभासा देख लेते हैं कि सर्कल की परिभासा क्या होगी अब थाथ बृत की परिभासा क्या होगी तो बिंदू का ऐसा पत बिंदू का ऐसा पत जिसकी दूरी केंदर से सदेव समान होती है यह बृत कहलाता है अब ये बिंदू का कैसा पत है ये मैं आपको दिखा रहा हूं दिखे एक ये पॉइंट है अगर ये पॉइंट ऐसे घुमें किसी बिंदू के साथ एक्ष कि सभी जगह की दूरी जो है केंदर से बराबर जैसे ये बिंदू है यहां से यहां गया यहां गया यहां गया यहां तो सभी बंदू की दूरी कितनी होगी आर। और इस आर को क्या बुला जाता है। त्रिज्या जोसको हम इंगलिश में रेडियस बोलते हैं। तो बिंदू का ये जो पथ आप देख रहे हैं, ये सभी पथ पे जितने भी बिंदू हैं, तो केंदर से इन सब भी बिंदोयों की दोरी समान होती है जिसकों तिरिजया गोलते हैं और केंद्र से होकर गुजरने वाली एक सीधी रेखा जो दो बिंदों से मिलती है वह भृत का ब्यास को दाती है जैसे यह जो रेखा? आप ब्रित का त्रिज्या होगा आर जो है यहां पर ब्रित का त्रिज्या है और डी को हम क्या बोलते हैं ब्यास बोलते हैं और ब्यास जो है त्रिज्या का दो गुना होता है यसलिए आपको यहाँ पे एक समेकरन लिखा गया है D बराबर 2 into R अगर आपको त्रिज्या मालूम है तो उसका दोगना कर देंगे तो बृत का ब्यास पता चल जाएगा और अगर ब्यास मालूम है तो उसका आधा कर देंगे तो त्रिज्या मालूम हो जाएगी तो आपको यह समेकरन D बराबर 2 R हमेशा ध्यान रखना होगा और पाई का मान जो है 22 बटे 7 होता है और ब्रित के लिए पाई जो है हर जगर इस्तेमाल होगा तो पाई का मान 22 बटे 7 और अगर इसी को हल करके देखने तो 3.1 चार होगा तो ब्रित की परिभासा पढ़ने की बात अब हम देखेंगे कि ब्रित का छेतरफल का सुत्र क्या होता है तो ब्रित का जो छेतरफल का सुत्र होता है वो पाई आरी स्कायर होता है तो अगर बृत का च्छेतरफल अगर आपको मालूम करना है तो पाई यार स्क्वाइर के सुतर से मालूम कर सकते हैं और बृत की परिधी परिधी क्या होता है जैसे अगर आपने वर्ग में देखा होगा अगर हम आपको वर्ग पढ़ा रहते तो वर्ग में क्या बताया क्यात मतलब जिस रेखा के सारे ये अक्रिदी बनी है उस पूरी रेखा की लंबाई तो यहां से यहां तक की रेखा गई फिर ऐसे आई फिर ऐसे आई इस पूरी रेखा की लंबाई ही वर्ग का परिमाप कहलाती थी तो बृत का परिमाप क्या होगा तो आप देख रहें कि जो बिं ब्रित्त का परिमाप के वह तो नि辜ार तो जहां पाई का मान आपको बताई गया था इसका गिए उप ब्यास में अगर पाई का गुळा कर दिया जाए तो क्या निकालायेगा ब्रित्त्ताकार कोई वर्गा बृत्ताकार जमीन है और आपसे पूछा जाया कि इसके चारो तरफ अगर तार लगाना हो तो कितनी लंबाई का तार चाहिए तो यहां पे अगर आपको पता है कि बृत्ताकार जमीन है और चारो तरफ तार लगाना है और त्रिज्या आपको मालूम है तो जो तार की लंबाई होगी वो बृत के परीधी के बराबर होगी और परीधी का मान कैसे निकलेगा टू पाई आर के सुत्र से निकलेगा अब आगला क्वेस्टन आपको देखना है कि बृत की त्रिज्जा अब बृत का छितरफल ग्याद करें जिसकी त्रिज्जा एक दवरों पांच चार मीटर है और इसकी परीधी भी ग्याद करें मतलब बृत का छितरफल भी ग्याद करना है और परीधी भी ग्याद करना है जिसका त्रिज्जा जो है एक दवरों पांच चार मीटर के बराबर है तो जैसा कि अभी हमने पढ़ा है कि बृत का छितरफल क्या होता है पाई आर स्कॉयर तो पाई कमान क्या रखेंगे बाइस पटे साथ और आर कमान क्या रखा जाएगा एक दवरों पांच चार उड़े एक दवरों पांच चार क्यूं? rendered क्योंकि ट्रिज्या का स्कॉयर होता है तो एगश मनों पांच चार गुड़े एकदव स्कॉयर पांच चार अब साथ का भाग देंगे एकद्वरों पांच चार में तो दशमनों पांच च्यार में तो दसमनों दो बार जाएगा साध दुना के चोउद़ एक बज आएगा वह ब्रित का च्छतरफल होगा तो 22 गुड़े एक तुन पांच चार इसका वैल्यू कितना आएगा साथ दस्मालो चार पांच और यह किसमें आएगा वर्ग मेटर में क्योंकि आपकी त्रिज्या दी गई थी मेटर में दी गई थी और मेटर मेटर का गुड़ा होग तो क्या बनेगा वर्ग मेटर तो यहां से ब्रित का च्छतरफल कितना आगया साथ दस्मालो चार पांच वर्ग मेटर अब अगर इसी ब्रित की परीधी ग्याद करनी है तो ब्रित की परीधी ग्याद करने का सुत्र क्या होता है टू इंटू पाई इंटू आर तो दो गुड़े पाई कमान बाइस वर्ग मेटर साथ गुड़े एक दस्मालो पांच वर्ग मेटर जहां पर त्रिज्या जो है आर कमान एक दस्मालो पांच वर्ग मेटर दिया गय करेंगे तो उत्तर आएगा और इसको गुड़ा करने का तरीका क्या होगा कि दस्मलों को भूल जाए बाइस गुड़े बाइस का वर्ग करना है और बाइस का वर्ग कितना हो जाएगा दाएं चारसो चौहरासी ओ फिर उसको डबल करना होगा तो चार सो चौहरासी जब डबल करेंगे तो चार सो का दूगुना 800 और 84 का दूगुना 161 तो 800 में जब 161 जोड़ देंगे तो टूटल हो जाएगा 961 और दस्मोलों चुकिए दूग के बाद था तो यहां पे भी दस्मोलों दूग के बाद लग जाएगा तो नव दस्मोलों 6-8 मेटर हो जाएगा तो ब्रित की परिधी कितनी आ गई नव दस्मोलों 6-8 मेटर इस प्रशने के लिए ब्रित का छित्रफल और ब्रित का परिमाप जिसको परिधी बोलते हैं हमने ग्याद कर लिया अब अगला जो प्रश्न है कि एक ब्रित्ताकार भुखंड जिसका छित्रफल 616 वर्ग मेटर है इसका परिधी ग्याद करें तो इस प्रश्ण में आपको कोई बृत्ताकार वुखंड है जिसका च्छत्रफल 616 वर्ग मिटर है दे दिया गया है और इस बृत्त की परिधी ज्याद करना है तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो बृत्ताकर वुखंड का च्छत्रफल होगा वो प्यर्ग मिटर पहले से दिया गया है तो ये किस के बराबर होगा pi r square के बराबर होगा हमें तृज्या मालूम नहीं है लेकिन pi into r square बराबर 616 worm meter कर दिया हमने क्योंकि हमें पता था कि pi r square के pi r square निकालेंगे तो वो 616 worm meter के बराबर ही आएगा तो यहां से r square का मान कितना आएगा 616 meter square स्कॉर बराबर हो गया 616 गुड़े साथ बटे में 22 जब 22 का भाग देंगे 616 में तो 28 गुड़े साथ लेकिन हमें तो त्रिज्जा का मान मालूम करना है क्योंकि हमें परीधी ग्याद करना है इस बृत्ताकार भुखंडे की तो आर स्कॉर का मान हमें पता चल गया अफ्थार त्रिज्जा का वर्ग कमान 28 गुड़े साथ है लेकिन हमें आर निकालना है तो वर्ग मूल लेंगे तो कणी लगा दी हमने 28 गुड़े साथ पे अब 28 का हमने फैक्टर किया तो 7 गुड़े 4 हो गया और यह साथ पहले से गुड़ा था अब यह साथ और साथ को एक साथ रख जाए गर तो आर कमान कितना हो जाएगा साथ गुड़े दो इसका मतलब यह हो गया कि इस बृत्ताकार भुखंड का दूरिज्या और 14 मिटर की बराबर है तो जब बृत की तरिज्या मालूम चल गई तो बृत का परिमाप का सुत्र क्या होता है अर्थाथ बृत का जो परिमाफ होगा यह परिधी होगा क्योंकि यहां पर यहां पर बाग करेंगे 24 में 2 बर चला जाएगा तो यहां पर उपर में क्या आएगा दो गुड़े 22 गुड़े 2 अधर 22 में 4 का गुड़ा तो 22 में जब 4 का गुड़ा करेंगे तो इतना आएगा 88 मीटर तो इस बृत्ताकार भुखंड का जो परिधी है वो कितने मीटर आया है 88 मीटर आया तो जिस इस बृत्ताकार भुखंड का 666 मीटर था उसकी 34 मीटर होगी और उसका परिमाप 88 मीटर होगा यह दूनों ही अंसर हाल हो गए अब अगला क्वेश्चन आपको देखना है कि वर्गाकार आकरिती में लपेटे गेतार को जब बृत्ताकार आकरिती में लपेटा जाता है तो बृत्त की तरिज्या 89 संटीमेटर होती है तो वर्ग की भुजा ग्याद करें तो देखे एक लंबा सा तार है जिसको जब वर्ग की आकरिती में लपेटा जाता है इसका मतलब कि इस तार को हम चार भुजाओं की आकृती में लपेट देते हैं वर्ग की आकृती में और जब इसी तार को बृत्ताकार आकृती में लपेट दिया जाता है अर्था तो एक रिंग की भाती लपेट दिया जाता है तो ये जो बृताकार आकृती बनती है तो इसकी त्रिज्या 49 cm होती है तो वर्ग की भुजा मादूं करना है तो एक बात तो आपका common sense से ये clear होना चाहिए कि जो वर्ग का परिमाप होगा वो बृत के परिमाप के बराबर होगा क्योंकि एक ही तार हमने लिया था उसी तार को एक बार वर्ग की आकृती में लपेट दे रहें तो परिमाप तो चाहे वर्ग में लपेटा जाए चाहे बृत में लपेटा जाए तार की लंबाई तो और जब उसी तार को ब्रित्न के आकरिटी में लेपट दिया जाएगा तब भी उस तार की लंबाई़ वही होगी ज OW Aha जो पृत्य के परिमापकी होगी इस बात से निश्कर्ष है निकलता है कि ब्रित्र का जो परिमाफ हुगा इस प्रश्न के लिए वो वर्गे के परिमाप के बराबर होगा तो बृत्तकार तार की जो तुरिज़्या है तो बृत्तकार तार की परिधी क्या होगा ? टूप आइयर यहां पे मान नखेंगे दो गुड़े 22 गांट बाइस में और फिर का गुड़ा करतेंगे तो गुड़े साथ करेंगे इंतों получ को scor on हो जाए गा सिंट्वन में जब दो का गुड़ा करेंगे तो 308 है आएगा सूरेगा अने बित की जो परिधी है वह 308 nårट का पिसले हो सथा ने इसका क्टा मतलब यह था कि तार की जो मूल लंबाई थी 308 cm थी पर ग Corey तो यही तो आपका भृत को वर्ग का परिमाप भी होगा तो ब्रित कि परिदी बराबर तो गारी मार बरी का सुत्र क्या होथा न गाला है कि यह बराबर होगा तो इसका मतलब देमादHHHH तो एक अमान यहां पर क्या हो जागा 308 बटे में चार और 308 में जब चार का भाग करेंगे तो आएगा क्या उत्तर सत अतर तो इसका मतलब कि जो वर्ग की भुजा ओगी वह कितने अटीमींटर लंबी होगी 37 संटिमीटर-, यहांसे पता चल गया कि अगर एक 308 cm कर ऊर्द की आकर्टी में लपटेंगे घर हैं तो प्रतेख वर्ग वह 49 सेंटीमेटर की होगी अब अगला क्वेश्टन देखिए कि बृत की त्रिज्जा ग्याद करें अगर परिधी और ब्यास के बीच अंतर 28 सेंटीमेटर है इस प्रश्ण के लिए आपको देखना क्या है कि बृत की त्रिज्जा मालूं करनी है अगर उसी बृत की परिधी और ब्यास के बीच अंतर हमें जबकी मालूम है और यह 28 सेंटीमेटर है तो जैसा कि हमें पता है कि बृत की जो परिधी का सुत्र होता है वो किसके बराबर होता है टू पाई आर के बराबर होता है और ब्रित का ब्यास का सुत्र क्या होता है टू इंटु आर अर्था त्रिज्या का दोगना तो जैसा कि प्रेश्ण में दिया गया है इसलिए में लिखा चुकि परेधी माइनस ब्यास क्योंकि परेधी और भ्यास का अंतर तो परेधी माइनस लेंगे तो बचे का किया ब्रैकेट मेरा एक गटा देंगे और पक्शानतर करेंगे तो आर बराबर क्या हो जाएगा 28 cm बटे में जा बटे में 2 won 4 में से एक गटाने पर 1 दो दस्मेलो एक चार बाचा के से लंगे तो दस्मेल 05 और यह बचाएगा थांताइस सेंटी मेटर ऑब टे मेरे का चार द्रसमौल्व 28 तो 28 में ज keyboard 28 का भाग देंगे तो उत्तर के आएगा और यह किसका मान आया है त्रीजयाग तो यहाइ से यह पता चल गया में जो बृत की त्रीजय होगी वह कितनी होगी शेट अंग, पांचा सेंटीमेटर तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आपको धन्यबाद